गेट डेजंट वांट्स डॉंकी तुबी वेरी प्रेसाइज यह बहुत हार्ष लाइंग्विज लगेगा गेट डॉंकी तुम दिन रात महनत करो मेरेको वह आदमी नहीं चाहिए मेरेको कम टाइम में जो वैलू क्रियेट करके दे सकता है स्मार्टर पिपल्स मेरेको दे सकत है स्मार्ट वर्ट जो कर सकता है मेरेको वह आदमी चाहिए यू केनाट एफोर्ड तो हैव नेगेटिव मांग चालीस से पैतालीस क्वेशन अगर सही बाद तुम्हारा अल इंडिया रेंग पचास के अंदर हो जाए तुम लिख के लिए इसेट में क्या कारना होता है तीन घंड mistakes तुम कम से कम तुम्हारा इतना फ्रीक्टिस हो जाना चाहिए यह जो तीन गंड्ड pero यह Тीन घंडे का पेपर अईसा हो एक गंटा चालिस मिनुट मैंक्स एक गंटा चालिस मिन 앞 गंटा पचाँस मिन Turks मैंक्सीमूं तुम लेना पहला एपि पेपर筹 डेक सब में करने के लिए तुम अगर तुम pre experiment क्लेश कर दे Consumer 65 दिया जाता है एक नोटपैड तो दिया जाता है यह सब चीजे थोड़ी देखो अगर तुम strategy बना के कोई भी काम करोगे तो मतलब 10 बार में से 9 बार तुम्हारा वो काम successful होगा ठीक है और बिना strategy के चलोगे तो 9 बार तुम्हारा गलत होगा एक बार तुम्हारा साही हो गया ठीक है अब तुम इसमें क्या करोगा पहले पेपर देख लो ठीक है वो नोटपैड में लिख लो कि कौन सा कौन सा question तुमको आ रहा है कौन सा कौन सा देखके समझ में आ जाएगा कौन सा question मेरे से बनेगा कौन सा question मेरे से नहीं बनेगा तुम एक बार पूरा पेपर को सॉल्प कर लो एक घंटा चालिस मिनिट इस लाइट तुमको 65 तो करने नहीं है तो इतना बहुत मतलब डिफरेंस नहीं सूचोगे तो पचास क्वेस्टन भी अगर सई क्या दिया न तो बहुत नंबर मिल जाएगा पचास क्वेशन लेकिन सई होने चाहिए चालीस से पैतालिस क्वेशन अगर सई वाद तुमारा ऑल इंडिया रंक पचास के अंदर हो जाएगा तुम लिख के लिए तो तो यह तो यह तुमारा प्रॉपर स्कीम तुमको उतना नहीं सोचना है कि में को चालीस पैतालीस क्वेशन बनाओ खुश रहो जीवन में तुमको इससे ज़्यादा चाहिए भी नहीं जितना बी गेट का टाफनेस बढ़ जाए इस से ज़्यादा नहीं हो पाईगा अगर तुमको देख के लग रहा कि पेपर इजी है तब उस केस में अलग है कोशिश यह करना हमेशा प्रे यह करना कि पेपर अगर तफ आएगा तो जो लोग सही में पड़े हो जो लोग सही में मेहनत किये हो कट आफ भी नीचे आएगा तुमारे रैंक बढ़ने का भी चांस बह अग्दम फट से तुमको क्लिक कर गया कि हाँ यह होगा यह तो होगा ही होगा तो यह तुम फर्स्ट अटेंब में रख लो तो यह कहीं नहीं कहीं मैंने पड़ा है थोड़ा रिकॉल करूंगा तो याद आ जाएगा वह सेकंड अटेंब में रखना होता है कि यह मेरा ठीक है गेट डजेंट वांट्स डॉंकी तुबी वेरी प्रेसाइज यह बहुत हार्श लैंग्विज लगेगा गेट डजेंट वांट डॉंकी कि तुम दिन रात मेहनत करो मेरे को वह आदमी नहीं चाहिए मेरे को कम टाइम में जो वैलू क्रिएट करके दे सकता स्मार्ट सकता है स्मार्ट वर्क जो कर सकता है मेरे को वह आदमी चाहिए ठीक है तो वैसा आदमी बनो दिन रात में मेहनत करूंगा और मेरा कोई रेजल्ट नहीं होगा दे डोंट सिंप्ली वोंट दें तो इसलिए गेट का इतना इंपोर्टेंस है हाथ तो 45 साही किये तो यह थोड सब्सक्राइब और उसमें से नेगेटिव मार्स किता है यू कैनाट एफोर्ड तो है नेगेटिव मार्स कैनाट है एक माक्स एक माक्स पॉइंट त्री त्री आपको बहुत नीचे खीज लेती है जिसको 52.66 मिला उसका ओल इंडिया रंक सेवें ताया है तो तुमको पढ़ ने रहा है तुम्हारे शाय डाउट मतलब वह एमेंटी स्वाथ तर रहा भी उसका ओल इंडिया रंक सेवें ताया था उसको मास मिला 52.33 या 52.66 सम्टिंग यू कैनाट हाव यू कैनाट एफोर्ड और जिस बंदे का 52 आया उसको अल इंडिया रंक तेरा चला गया है इसको 52 तु आया उसको अल इंडिया रंक तेरा आया विफ्टी टू पैंट शिक्स पर तुम्हारा अल इंडिया रंक सेवें ताया है तुमको टॉप टेन से बाहर निकाल देगी तफ तो था ओविएस बर का क्वेशन देखो 2020 के बाद 2020 के बाद जितने भी गेट हुए है ना जितन यह प्रॉपर देखो पहले क्या होता था कि कॉपी पेस्ट चलता था अभी प्रॉपर आयए टीज के ना मतलब क्या बोलता है प्रॉफेसर्स आके बनाते हैं ठीक है तो अभी तुम लोग का वह वाला होगा ने साल जैसे लेजिसलेशन का बहुत सारे क्वेशन्स आ तो किस पड़त है सब्क. कम से कम o not notice होता यार कि एक कि मेरे लिए तो बहुत था क्या हृथ कि मेरे को पचास मिला तो मेरे को 9 नॉमबर मिल जाता मेरा Will Perry marल इंडिया रहे को आ जाता ये सब चीजे है अच्छा बाइधे वे तुम लोग कोई निए इस बार की it's मैю बता दूंगा कितने रेंग तक क्या है भॉब भी डिसाइड नहीं हुआ है फिका लेकिन संहों यह मैं जरूर बता सकता हूं1 जोग होगा Razla M conv फिल्ट के कुछ आइफोन देने की बाद हो रही है और कुछ जहां तक मिर को पता है लप टॉप देने की बाद चल रही है तो यह तीन तुमारे इंप टॉपया है आइफोन मैंने अप्ड और बुलट थे गहां और स्मार्ट वच्छेश कुछ-कुछ रहेंगे To watch the complete video, download the Mining Gyan app from the Play Store.